हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लाइव क्लास में आपके सामने हैं और एक बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक, जनरली सारे लोग, चूँकि मैं पोल साइंस का टीचर हूँ तो इस टॉपिक पे सभी लोग पूछते रहते हैं मुझसे कि आप हमें बताएँ कि रसिया भारत के आपस में संबंध कैसे हैं और जो यूक्रेन का वार चल रहा है इसमें भारत अपना क्या रोल प्ले कर सकता है और अभी तक ये युद्ध रुका क्यों नहीं, क्या भारत का इसमें इंटरेस्ट नहीं है? ऐसे सवाल काफ़ी लोग कर रहे हैं। मैं इसको थोड़ा ब्रीफ में आपको बताऊंगा। और देखिए, जब हम एक केवल बुक की भाषा बोलते हैं तो एक डिफ़िकल्ट लैंग्वेज हो जाती है और जब हम अपनी लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं तो वेरी इजी गो होती है वो। तो पहले तो हम इस रिलेशंस को थोड़ा पीछे लेकर जाते हैं। भारत और रूस का रिलेशन आज से नहीं है, आपको मैं बताता हूँ। जब भारत पाकिस्तान वार हुआ था और प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी थी, तो उस समय एक ऐसी सिचुएशंस आई थी कि अमेरिका जो है पाकिस्तान के सपोर्ट में खड़ा हुआ था। उस समय रसिया ने हमारी मदद की थी और रसिया ने अपना आठवां बेड़ा भेजा था, जिससे अमेरिकन जो बेड़े हैं वो वापस हुए, नहीं तो उसी समय वार होता। एक सिचुएशन और आई थी जब हम चाइना से वार कर रहे थे। ये बात भी आपको शायद मालूम ना हो और जनरली बहुत कम किताबों में मिलेगा। तो इंटरनेशनल में मैं टॉपर रहा हूँ, इंटरनेशनल रिलेशंस में, पोल साइंस में 80 प्लस मार्क्स पाने वाला। तो यहाँ पे मैं कई कंट्रीज से रिलेशन को आपको इंटररिलेट करूँगा, वो आप सुनते जाइए। चाइना का जब वार हुआ 1962 में, प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू थे। उस समय हमारे पास डिफेंस मिनिस्टर तो थे, बट डिफेंस का उन्हें आइडिया नहीं था। ऐसी स्थिति में हमारे सोल्जर मारे जा रहे थे और 3000 स्क्वायर किलोमीटर एरिया चीन ने कब्जा कर लिया। ऐसी स्थिति में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक लेटर लिखा यूएस प्रेसिडेंट को कि हमारे पास हथियार नहीं है और निहत्थे हमारे सोल्जर मारे जा रहे हैं और हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं, केवल बस देख रहे हैं कि हाँ वो मारे जा रहे हैं। वहाँ पर नेहरू खानदान के ही कोई एम्बेसडर थे, अब एग्जैक्ट नाम इस समय मुझे याद नहीं है, तो उन्होंने वो लेटर अमेरिकन प्रेसिडेंट को दिया ही नहीं। लेकिन लेटर यहाँ से गया, इसकी खबर चाइना को लग गई, तो चाइना ने इमीडिएट वार को रोक दिया। तो वार में देखिए किस तरीके से भय होता है लोगों को कि खाली ये जान पाए कि अमेरिका मदद भारत की करने आ रहा है, तो चाइना ने युद्ध को रोक दिया।
इधर ये रुका और दूसरा फायदा ये हुआ हमें कि अगर यूएस के सेना हमारे देश में आती तो ब्रिटिश गए थे, यूएस वाले राज कर रहे होते। अच्छा हुआ वो लेटर उन्होंने नहीं दिया, नहीं तो हमारा देश दोबारा फिर गुलामी की जंजीरों में जकड़ जाता, जो अफगानिस्तान और अन्य देशों में हुआ था। क्योंकि आज की जो हमारी फॉरेन पॉलिसी की स्ट्रेटजी है, या आज हम एक ताकतवर देश के रूप में उभर कर सामने आ गए हैं, लेकिन उस समय हमारी स्थिति ऐसी नहीं थी। वो हमारे प्राइम मिनिस्टर को एक सेक्रेटरी के बराबर भी नहीं समझते थे। पीएम यहाँ से जाते थे, वहाँ बैठ करके वापस आ जाते थे यूएस प्रेसिडेंट का। तो ये अच्छा हुआ। इसीलिए आज जब हम इंडिया और रसिया के रिलेशन पर बात करेंगे तो एक सच्चे दोस्त, एक अच्छे दोस्त का हमें पता चलेगा कि सच्चा दोस्त कौन है जो मुसीबत में काम आए, और मतलब का दोस्त कौन है जो अपने फायदे में काम आए। जब आप कुछ उसे दे सकते हो तो उसने दोस्ती कर ली, जब आप मुश्किल में हो तो उसने अपने रिलेशन तोड़ लिया। तो एक गुड, गुड जो फ्रेंड्स है मेरी नज़र में रसिया ही है भारत का। अब रसिया यूक्रेन वार पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं बेसिक। रसिया और यूक्रेन वार में हमें किसका साथ देना चाहिए? जब हम एक मुश्किल दौर में थे, एक गरीब देश थे, दुनिया हमारी आवाज़ नहीं सुन रही थी, तब रूस जैसा एक ताकतवर देश हमारे साथ खड़ा हुआ और उन समय में खड़ा हुआ जब हमको कोई सुनने को तैयार नहीं था। तो ऐसी स्थिति में हमारा सच्चा दोस्त कौन है? रूस। अब जैसे आईएएस के एग्जाम में चार ऑप्शन होते हैं, option A, option B, option C, option D. हम अगर बुद्धिमान हैं तो सबसे सही ऑप्शन पे टिक मारेंगे, ठीक है, तो हम बी ऑप्शन पर क्यों जाएँगे? तो इस वार में भारत की भूमिका इतनी सराहनीय रही है कि भारत जब से स्वतंत्र हुआ है दोनों देशों से रिलेशन बनाकर चला, और ये हमारी इकोनॉमी रही है गुट निरपेक्षता की नीति जो first prime minister of India ने अपनाई थी, और आज उसे हम मेंटेन करने में कामयाब रहे। हमारी ऐसी कोई मजबूरी नहीं आई कि हम किसी एक गुट में शामिल हो जाएं, अमेरिका या रसिया के। हमने दोनों को बैलेंस किया। लेकिन अगर इस पर आए कि दो ऑप्शन है हमारे पास, अमेरिका और रसिया, तो भारत का हर नागरिक रसिया टिक करेगा, ना कि अमेरिका। क्योंकि अब वो दिन नहीं है कि हम आर्थिक शक्तियों के आगे झुकें। अब हमें उनके साथ झुकना है जिनसे हमारी वैचारिक विचारधारा मेल खाती हो। अभी हम कैपिटलिज्म की तरफ जा रहे हैं, लेकिन हमने सोशलिज्म को पूरी तरह छोड़ नहीं दिया है। इकोनॉमिक कंडीशंस में हम रसिया के ज़्यादा करीब हैं कंपेयर टू अमेरिका के, यूरोपीय देशों के। अभी वो हमें काफ़ी लंबा डिस्टेंस तय करना होगा। ऐसी स्थिति में कार्ल मार्क्स की एक थ्योरी पर भी मैं आपको ले चलना चाहूँगा। कार्ल मार्क्स कहता है हमेशा इकोनॉमिक रिलेशंस होते हैं। वो तो यहाँ तक कहता है कि पिता पुत्र का भी इकोनॉमिक रिलेशन ही है। बेटा जब बड़ा हो जाता है और अगर बिल्कुल कुछ ना कमाए तो पिता उसे कहते हैं घर छोड़कर भाग जा, छोटा होता है तो उसका पालन पोषण करते हैं।
वाइफ तभी आपके साथ अच्छे बिहेव से रहेगी जब आपके पास पैसा होगा। तो सारे रिलेशन को उसने इकोनॉमिक तौर पर बैलेंस किया है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पर सामाजिक, देखिए रिलेशन तीन तरीके के होते हैं मेरे दृष्टिकोण से, सामाजिक, राजनैतिक और आर्थिक। अब तीनों में कोई रिलेशन फिट नहीं बैठ रहा है तो बट रिलेशन है, ये कोई और रिलेशन होगा जो इससे ऊपर वाला रिलेशन हो सकता है। तो ये रिलेशंस हमारे इसी तरह से चलते हैं। अब आज हम बात किस पर करने जा रहे हैं, India Russia रिलेशंस पर। तो भारत और रूस के बीच संबंध क्या रहे हैं उन पर हम बात करेंगे। तो संबंध का जो बेस है वो मैंने बता दिया कि हमें रसिया का साथ क्यों देना चाहिए, क्योंकि भारत पाकिस्तान युद्ध में अगर रूस हमारी सहायता के लिए नहीं आता तो उस युद्ध की स्थिति ही कुछ और होती। पाकिस्तान के साथ अमेरिका पूरी तरह से खड़ा हुआ था। अब आते हैं कि recently India and Russia celebrate the seventeenth anniversary of diplomatic relation. This has come amid to Russia and Ukraine war. हमने देखा कि पुतिन युद्ध से पहले आए, हमारे प्राइम मिनिस्टर से मिले और फिर वापस अपने देश चले गए। अगर भारत का साथ रूस को नहीं मिला होता तो यूरोपीय शक्तियों और अमेरिका के आगे रूस टिक नहीं पाता। तो जब हमें जरूरत थी रूस की तो उसने मेरा साथ दिया, तो अब हम, हमें उसका साथ देना चाहिए। और वो भूमिका जब हमने निभाई तो रूस ने हमें क्या दिया, सस्ता तेल दिया। जो यूरोपीय देश को सप्लाई करता था वो आयल वो हमें देने लगा। अब इसके दूरगामी क्या परिणाम हुए, हमारी आयल जो कंपनियाँ हैं वो डेफिसिट में लगातार चल रही थी, लेकिन जब तेल सस्ता होता है तो उनके डेफिसिट की रिकवरी हो जाती है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि अभी भी हम आयल पर सब्सिडी देते हैं। अगर हम सब्सिडी पेट्रोल डीजल की विड्रॉ कर लें तो बट नेचुरल है, ट्रांसपोर्ट महँगा होगा, और जब ट्रांसपोर्ट महँगा होगा तो जो ढुलाई करते हैं ट्रक वो महँगा करेंगे, माल भाड़ा महँगा हो जाएगा। तो हमारे जितने फूड प्रोडक्ट हैं, सब्जी, चावल, दाल, ये सारे महँगे हो जाएँगे ट्रांसपोर्ट महँगे होने से। तो फूड इन्फ्लेशन का सीधा रिलेशन ऑयल इन्फ्लेशन से है, और सब्सिडी हटा देने पर ऑयल महँगा हो जाएगा। अब इस मुसीबत में रसिया तो था, लेकिन अल्टीमेटली इस वार का सबसे अधिक फायदा जिस देश को मिला वो भारत को ही मिला। और भारत की ये किस्मत ही है कि सबसे सस्ता तेल जो हम पहले यूरोपियन देशों से लेते थे, ईरान, अरब अमीरात, वहाँ से लेते थे, उससे कम प्राइस पर रूस ने हमें तेल मुहैया कराया। इसलिए प्रेजेंट टाइम में सबसे अधिक ऑयल हम किससे खरीद रहे हैं? रूस से। और ये डिसीजन लेने के लिए भारत के प्रधानमंत्री की सराहना होनी चाहिए कि उन्होंने अमेरिका की परवाह ना करते हुए रसिया के साथ ऑयल डील कर ली कि बैन लगेगा क्या होगा इसकी नहीं की परवाह, देश हित में किया फैसला और दोस्त हित में, देश हित और दोस्त हित यहाँ दोनों निभाया प्राइम मिनिस्टर ने। तो during that Russia has mention the supporting Soviet Soviet Union of India sovereignty of the disputed territories of Kashmir and Portugal enclave and Goa and other. रूस ने हमेशा हमारा साथ दिया, कश्मीर मुद्दे पर भी हमारा साथ दिया, और हमारा जो पड़ोसी देश हमारे देश में काफ़ी उपद्रव मचा रहा है उसको कभी रसिया ने सपोर्ट नहीं किया, पावर बैलेंस रखा और भारत का ही हमेशा दोस्त रहा। लेकिन अमेरिका जो है देखता है कि जब कौन से देश से हमें फ़ायदा है उस देश की तरफ चले जाओ। लेकिन चाइना और भारत का जब मुद्दा आता है तो अमेरिका के पास कोई ऑप्शन नहीं है भारत के सपोर्ट ना करने का, तो भारत को हर हाल में उसको सपोर्ट करना ही होगा। तो कुछ इंटरनेशनल रिलेशंस ऐसे बने हुए हैं कि पावर बैलेंस में कोई इंडिया को इग्नोर नहीं कर सकता। प्रेजेंट में 370 पर भी रसिया ने हमारा सपोर्ट किया, कश्मीर इशू पर किया, और जितने भी अब तक हमारे 71 के मामले से लेकर उन सभी इशू पर जो भारत के हित में थे रूस साथ खड़ा रहा। तो जब रूस किसी मुश्किल में हो, भले एक मिनट मान लेते हैं उसका फैसला 100% सच नहीं है, लेकिन कभी-कभी ऐसे फैसले भी करने पड़ते हैं एडवांस प्रिकॉशंस के लिए, एडवांस सिक्योरिटी के लिए। दुश्मन आके दरवाजे पर खड़ा हो जाएगा तब प्रिकॉशंस क्या लेना। तो एडवांस प्रिकॉशन में लगा होगा कि ये वार जरूरी है, ये तो रूस के प्रेसिडेंट पुतिन को ही पता होगा। तो ऐसी स्थिति में उन्होंने वार किया, लेकिन ये वार लड़ाई का कोई रिजल्ट होता नहीं है, सभी जानते हैं, हम भी ये बात कहते हैं। तो इसे जल्दी से जल्दी समाप्त होना चाहिए और इसमें दो प्रेसिडेंट के ईगो नहीं आने चाहिए। दोनों को अपने अपने हित को ध्यान में रखते हुए युद्ध को जल्दी से जल्दी ख़त्म करना चाहिए, जिससे पूरी मानवता को जो सुरक्षा का खतरा है कि एटम वार में बदल जाएगा, कुछ भी हो जाएगा। एटम से कोई वार नहीं लड़ा जा सकता, एटम बस है लोगों को डराने के लिए, वो वार है ही नहीं। ऐसा भी कोई वार होता है दो एक सेकंड में पूरी दुनिया को ख़त्म कर दे, तो वार नहीं है, वो तो केवल डराने के लिए है। The annual summit meeting between the prime minister India and the president of Russia Federation the highest institution nationalise dialogue mechanism in the strategic partnership between India, Russia and India. तो इस तरह से हमने ये जो बनाया हुआ है आपका पीपीटी, इससे भी काफ़ी कुछ आप नोट्स बना सकते हो और हिंदी में इसका एक्सप्लेन मैं कर रहा हूँ, मैं इसे इंग्लिश में कर सकता हूँ, बट इसलिए नहीं कि हम हिंदुस्तान के लोगों से संवाद चाहते हैं। तो यहाँ के लोग इजी गो में किस भाषा को समझ लेते हैं, वो लैंग्वेज है हिंदी। तो अगर इसमें हम करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे इंटरेक्ट होंगे और जुड़ेंगे। इसलिए पीपीटी तो इंग्लिश में होगा, बट इसका कंक्लूजन्स, समरी, ये सब हम हिंदी में एक्सप्लेन करते रहेंगे। तो 2009 President Putin sign the executive order awarding PM of India with Russia highest state decoration the order of Andrew And the enter of government of commission one trade economic scientific technology culture cooperation IRGC and other ministry technical cooperation IRGC MTC meet to annually. सारे जितने भी हम एक दूसरे को मिलकर अच्छा कर सकते हैं वो सारे एग्रीमेंट हमने रूस के साथ किए हुए हैं। और IAS एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कि भारत रूस के संबंध कैसे हैं और इस वार में भारत बैलेंस कैसे कर रहा है, ये सब लोग जानना चाहते हैं। डिफेंस एंड सिक्योरिटी रिलेशंस भी हमारे बने हुए हैं। India and Russia military technical cooperation has evolved from buyer and seller framework to one involving joint research, development and production of advanced defense of technology and system, joint three services exercise Indra between India and Russia, ये भी हम एक्सरसाइज भी कर रहे हैं। द जॉइंट मिलिट्री प्रोग्राम चला रहे हैं हम, क्योंकि जब हम दो देश आपस में मिल जाएँगे तो दुनिया का कोई देश हमसे टकरा नहीं सकता। और प्रेजेंट में यही हो रहा है कि यूक्रेन और रसिया वार हो रहा है, अमेरिका अपनी कोई भूमिका नहीं निभा पा रहा है। क्यों? भारत उसके साथ खड़ा नहीं हुआ। ब्रह्मोस मिसाइल तैयार किया हमने। ये मिसाइल की खासियत क्या है? एयर से भी ज़्यादा तेज चल रही है और एक गलती से पाकिस्तान में जाकर भी गिरी थी विदाउट वेपन्स, तो उससे कुछ उसका नुकसान नहीं हुआ। फिर है सुखोई थर्टी एम के आई प्रोग्राम चल रहा है, ट्रैकिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट। तो ये ऐसे ऐसे टेक्निकल चीज़ें जो हमें काफ़ी समय लगता, वो रसिया की हेल्प से हम बहुत जल्दी तैयार कर रहे हैं। और डिफेंस के मामले में हम कुछ दिन में अमेरिका के हथियारों को भी बीट कर जाएँगे, ठीक है, क्योंकि अमेरिका को एक ही देश टक्कर देता है, वो है रूस, जिससे अमेरिका डरता है हथियारों के मामले में, और वो आपको सपोर्ट कर रहा है रूस। तो धीरे धीरे आप क्या करेंगे, बहुत जल्दी रूस को हर एरिया में, अमेरिका को हर एरिया में टक्कर देने की स्थिति में हो जाएँगे। एस फोर हंड्रेड आया हमारे पास, एयर एस फोर हंड्रेड से हमारी सिक्योरिटी बढ़ी। एयर, अब मामला वो नहीं है जमीन की लड़ाई वाला, वो तो ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट था। प्रेजेंट जो लड़ाई है वो एयर की ही लड़ाई है। तो एयर डिफेंस सिस्टम की रिक्वायरमेंट इंडिया को थी। Under the make in India initiative T ninety S Brahma I N S Vikramaditya aircraft carrier programme, S four hundred air defence system. तो ये सब हमारे इतने टेक्निकल एडवांस डेवलपमेंट हो रहे हैं। वो टेक्निकल एडवांस डेवलपमेंट के पीछे कौन खड़ा हुआ है? रूस ही खड़ा हुआ है। रूस के सपोर्ट से हम ये एडवांस डेवलपमेंट कर पा रहे हैं। India navy is the first submarine Foxtrot class.
Came to Russia. India is the dependent of Russia for its nuclear submarine program INS Vikramaditya. पहले हमारी एयरफोर्स तो स्ट्रांग थी, हमने सीडीएस बना के आर्मी स्ट्रांग कर ली। अब हमारा अगला जो टारगेट है वो किसको है? वो है मेरे नेवी को स्ट्रांग करना। अगर हम सुरक्षित रहना है तो हम ताकतवर होते चले जाएँ। दो पड़ोसियों के बीच रिलेशन कब अच्छे होते हैं? कौटिल्य भी कहता है और रियलिस्टिक थ्योरी भी कहती है कि दोनों जब पावर को बैलेंस करते हैं, कोई आप पर अटैक कब नहीं करेगा? जब उसे भी डर होगा कि उसे भी अटैक करने से नुकसान होगा। लेकिन अगर उसे डर नहीं होगा, आपको कमजोर मानेगा, तो कोई भी देश कभी भी आपके ऊपर हमला करेगा, आपके कहने से कोई नहीं मानेगा। ताकत से लोग डरते हैं, आपके रोकने से नहीं रुकेंगे कि वो मोरल्टी दिखाएँ। Sole aircraft carrier operated by India also Russia in origin. इसके बाद India Russia ट्रेड रिलेशंस पे आ जाते हैं, डिफेंस रिलेशन पर हो गई बात। The two countries intended to increase bilateral investment to US billions and bilateral trade US 30 billions 2025। धीरे धीरे हम ट्रेड को भी आयल को ले ही लिया, अदर भी चीज़ें अगर यूरोप देश से ना जाके भारत में आने लगेंगी तो भारत की तरक्की होगी। तो रूस के जितने नेचुरल रिसोर्सेस हैं, भारत उसका पूरी तरह फायदा ट्रेड के मामले में ले सकता है और इससे दोनों देश की ताकत में इजाफा होगा, दोनों आपस में दोस्त हैं और ये ताकत कई गुना और बढ़ जाएगी। 19 total bilateral trade between the two countries from January. देखिए पोल साइंस भी मेरा बड़ा प्रिय सब्जेक्ट है और इकोनॉमिक्स भी, इसलिए इन दोनों चीज़ों पर तो मैं बहुत अच्छे से आपको हर क्लास दूंगा। आज मेरी पहली लाइव क्लास है, एवरीडे 12 से 1 ये लाइव क्लास चलती रहेगी, ठीक है। 12 से 1 ये लाइव क्लास एवरीडे होगी, तो आप इस क्लास को देखते रहेंगे। तो आज पहली क्लास में हम थोड़ा कम समय ले सकते हैं क्लास, लेकिन कल से पूरे पूरे एक घंटे की ये क्लास कर दूंगा मैं, ठीक है। आज तो हम देखते हैं मैटर कितना बड़ा है, उस पर उतनी ही क्लास लूंगा मैं। Total bilateral trade between the two countries from January September 2009 stood at USD 7.55 billion. तो आज दुनिया जो है डॉलर डॉलर ही खरीदती थी, लेकिन भारत ने उसका भी तोड़ निकाला कि हम ऑयल जो है डॉलर में नहीं लेंगे, हम लेंगे रसिया की करेंसी में। इससे रसिया भी स्ट्रांग होगा और भारत को भी फायदा होगा। इसके पीछे एक हिस्ट्री और बताते हैं। आईएमएफ पर पूरी तरह होल्डिंग अमेरिका करता है और जब इंटरनेशनल मार्केट में हम कुछ खरीदने जाते हैं तो सीधे रुपया देके वहां नहीं खरीद सकते, हम उस देश की करेंसी चाहिए। तो उस देश की करेंसी ना हो तो कहाँ जाओगे? आईएमएफ में। आईएमएफ में ऐसे करेंसी देता नहीं, 90 डेज के लिए देता है और उसके पीछे भी गोल्ड मार्गेज होना चाहिए। तो कभी-कभी ज़रूरत ज़्यादा होती है, गोल्ड हर जगह मार्गेज कहाँ कर सकते हैं हम। अगर गोल्ड इतना मार्गेज करने के लिए होता तो एक आम आदमी की तरह सोचो कि हम गिरवी रख के सोना ही सब काम नहीं कर सकते कि बिजनेस में भी ये काम करें, अदर एरिया में भी ये काम करें, तो हर जगह ये नियम लागू नहीं हो सकते। ऐसी स्थिति में क्या करना पड़ेगा?
ऐसी स्थिति में हम ट्रेड नहीं कर पाएँगे और अमेरिका की होल्डिंग बनी रहेगी। लेकिन जिस देश से हम ट्रेड करें, अगर सीधा ये ट्रेड हो जाए, रसिया की करेंसी हम लें और वो हमारी करेंसी एक्सेप्टेबल हो जाए, डॉलर के पीछे घूमना ना पड़े हमें, तो ये ट्रेड भी आसान होगा और दोनों देशों को फ़ायदा हो जाएगा और डॉलर की जो मोनोपोली है उसमें कमी हो जाएगी। जनरली एक क्वेश्चन हमसे लोग करते हैं कि डॉलर और रुपए में इतना डिफरेंस क्यों है, तो उस पर मेरा जवाब है पहला कारण। पहला कारण है कि जो हमारा डॉलर है वो इसलिए ज़्यादा है क्योंकि अमेरिका से एक्सपोर्ट में हम उतने ही गुना पीछे हैं। नेपाल की करेंसी की वैल्यू और कम है इंडिया से भी, नेपाल ट्रेड में और हमसे पीछे है। तो जो कंट्री जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है इंटरनेशनल मार्केट में उसकी मनी वैल्यू बढ़ जाती है और जो इंपोर्ट करता है उसकी मनी वैल्यू घट जाती है। तो एक्सपोर्ट डिफरेंसेस की वजह से डॉलर और रुपए के बीच ये डिफरेंस है। लेकिन जैसे जैसे इंडिया बढ़ाता जाएगा अपना एक्सपोर्ट, एक दिन ऐसा आएगा वन डॉलर वन रुपीज, और ये अप्रॉक्स है कि 2040 तक ऐसा हो जाएगा, वर्ल्ड की नंबर एक इकोनॉमी इंडिया बन जाएगा। अमेरिका का स्थान इंडिया ले लेगा और रसिया का स्थान चाइना वर्ल्ड इकोनॉमी में। ठीक है, ये ऐसा एडवांस में रिपोर्ट कहती है कि अमेरिका का स्थान भारत ही लेगा, लेकिन इसके लिए अभी लंबा रास्ता तय करना होगा। अब आता है कि about 20 Russia institution regularly take Hindi, 15 Russian students. अब धीरे धीरे हमारे बहुत से स्टूडेंट रसिया पढ़ने जाते हैं, वहाँ के बहुत से स्टूडेंट हमारे देश में आते हैं, और रसिया के लोग सबसे अधिक स्मार्ट और सुंदर दिखाई देते हैं दुनिया में। ठीक है, तो ये एक अच्छा रिलेशंस है। और आजकल हमारे प्रेसिडेंट रसिया बार बार भारत की तारीफ कर रहे हैं कि इंडियन बहुत जीनियस हैं, आर्थिक विकास ने तेज गति पकड़ ली है और कुछ ही दिनों में दुनिया के सारे देश आर्थिक विकास की प्रक्रिया में पीछे चले जाएँगे। किससे पीछे जाएँगे? ठीक है, वो इशारा उसी तरफ कर रहे हैं कि कौन पीछे जाएगा। आगे फिर आता है apart from Hindi language such and Tamil, Maithil, Gujarati, Bengali, Urdu, Sanskrit, Pali are in Russia. जितनी हमारे देश में भाषाएँ चलती हैं, ये ढेर सारी भाषाएँ या भाषा बोलने वाले लोग अब रूस में भी हैं। Indian dance, music and yoga and Ayurvedic is the quite popular. Russia में इंडियन डांस पॉपुलर हो रहे हैं, इंडियन योगा पॉपुलर हो रहे हैं। और मैंने तो एक रशियन कमांडर से ये कहते सुना कि ये युद्ध में हम इसलिए जीत रहे हैं, बजरंगबली हमारे साथ हैं, और मैं बहुत बड़ा बजरंगबली का भक्त हूँ। मैं जैसे ही वार एंड होगा इंडिया जरूर जाऊँगा और बजरंगबली के मंदिर में उनके दर्शन करेंगे, जो उनका फेमस प्लेस होगा। Russia status in international sphere, UNC permanent member, multipolar world politics, support of UNSC seat. अब आज जो हमारी सबसे ताकतवर एजेंसी इंटरनेशनल लेवल पर है, United Nation Security Council. India उसका परमानेंट मेंबर का दावेदार बहुत पहले था, रूस हमेशा समर्थन कर रहा था, लेकिन चाइना के विरोध की वजह से ये काम कभी हो नहीं पाया। लेकिन मुझे लगता है आने वाले टाइम में चाइना आपसे लड़ाई नहीं ले सकता। ताइवान के मुद्दे पर, ताइवान का जो मुद्दा है, अगर India चाइना का सपोर्ट करे तो वहाँ पे ताइवान को हथियाने में एक मिनट चीन को नहीं लगेगा। India ही ऐसा है, लड़ने नहीं जा रहा, हम वो देश हैं, लड़ेंगे किसी से नहीं, बट हमारे पूछ हर जगह होगी तभी कुछ होगा। ऐसी स्थिति भारत ने अपनी बना ली है कि किसी तरफ से युद्ध नहीं करेगा, लेकिन जो चाहेगा वही होगा। ये ऐसे ही है कि बिना हथियार चलाए, जैसे गांधी ने अंग्रेजों को भगा दिया, ना हथियार उठाया ना कुछ किया, तो हम उस देश के लोग हैं, गांधीवादी नीतियों पर चलते हैं, युद्ध की जरूरत पड़ती नहीं है और दूसरे सारे देश हमारी इच्छा से ही काम कर सकते हैं। The rapid expansion of India US relations, आज हम बहुत तेजी से, जहाँ हमारे रिलेशन पहले अमेरिका की तरफ, सारे देश अमेरिका से रिलेशन बनाओ, ताकतवर की तरफ हर कोई भागता था, लेकिन भारत ने यह देखा कि अगर हम केवल अमेरिका को फॉलो करेंगे तो हमारा यूज भी कर सकते हैं, इसलिए हम ऑब्जेक्ट जरूर रखें कि जब हमें ज़रूरत पड़ेगी रूस की तो हम उसके साथ खड़े होंगे, जब हमें ज़रूरत पड़ेगी अमेरिका की तो हम उसके साथ खड़े होंगे। Implication of Russia in Ukraine war, और ये वार जहाँ तक पुतिन कह रहे हैं कि इंटरनल सुरक्षा का खतरा था इसलिए हमने ये लड़ाई लड़ी, और ये बताने की ज़रूरत पड़ी कि अमेरिका और यूरोप के देश हमें कम न समझें और हमारे किसी देश के साथ मिला लेने से वो हमारे इंटरनल मामले में इंटरफेयर नहीं कर पाएंगे, और इसे प्रूफ करने के लिए हमें एडवांस में एक काम करना पड़ा, वो ये अपनी सफाई दे रहे हैं। Closer proximity of Russia toward the China, Russia joined the Chinese Belt of One Road initiative. देखिए, रसिया चाइना के साथ कुछ फायदा उठाने के लिए तो उधर जुड़ा हुआ है, लेकिन उसके सबसे अच्छे जो प्रगाढ़ रिलेशन है वो भारत के साथ ही हैं। चाइना के साथ तो एक फार्मर रिलेशन निभा रहा है, क्योंकि दोनों तो एक कम्युनिस्ट कंट्री है। Conclusion, India and Russia continue to the share of common strategy relations for their relationship apart from bilateral synergist of the two member of various multiple organization including BRICS, RIC, G20, East Asia Summit. ये सारी चीज़ें हमारे फेवर में ही हैं और इसमें भी अब हमारी इंपॉर्टेंस बढ़ती चली जा रही है जितनी भी ये मीटिंगें होती हैं। ब्रिक्स, इसमें Brazil, Russia, India, China, South Africa है। ऐसे जी ट्वेंटी में भी कुछ डेवलप एंड डेवलपिंग कंट्री हैं, ज़्यादातर एग्रीकल्चर को सपोर्ट करते हैं।
On the whole both India and Russia will have the learn to navigate and relationship amid to challenges of immigration not to just a bilateral factor, also the relations of global. तो आज की क्लास में मैंने रसिया और India के रिलेशंस पे बात की और आपके 150 वर्ड के जो क्वेश्चंस UPSC mains में आते हैं वो आराम से बन जाएंगे। बहुत ढेर सारी बातें आपको जानने को मिली जो आपको एक किताब पढ़कर नहीं जान मिलती। एक टीचर 10 साल में कितनी किताबें पढ़ता है, सबका रेफरेंस वो नहीं दे सकता, बट अगर उसने सारा कुछ पढ़ा है तो उसकी डिलीवरी ज़रूर करता है। इसीलिए एक्सपीरियंस वाले के पास हमें जाना चाहिए और उससे एक्सपीरियंस वाली चीज़ें सीखनी चाहिए जो हम अपने नोटबुक में नोटबुक में दे पाएँ। तो जब हम वहाँ पे दे पाएंगे नोटबुक में तो ये हमारे लिए एक बेस्ट ऑप्शन होगा। तो हमें ये लगता है कि जब भी हम कोई कार्य करें तो उसकी पहले प्रिपेयरिंग करें, प्लानिंग करें। विदाउट प्रिपेयरिंग एंड प्लानिंग के काम सक्सेस नहीं होता। सक्सेस होने की संभावना टेन परसेंट रह जाती है, तो हम नाइन्टी परसेंट सस्पेंस में रहते हैं। तो हम विदाउट प्लानिंग कोई वर्क नहीं करेंगे और हम कल से ये बारह बजे क्लास लाने वाले हैं। पहले हम सारे इंटरनेशनल रिलेशन पर ही बात करते हैं, जो आपकी क्यूरियोसिटी है उसे शांत करते हैं। इसके बाद फिर और आगे हम पॉलिटी के ही टॉपिक को शुरू कर चुके हैं, तो पॉलिटी को कंटिन्यू करेंगे। और एवरी एग्जाम, India का कोई भी एग्जाम हो, सब जगह ये आता है। ये सब्जी में आलू की तरह है, इसलिए इससे शुरुआत मैंने की है। आगे इकोनॉमी भी उतनी ही मेरी स्ट्रांग है जितना ये। तो ये दो जीएस तो हमारे साथ, आप कहीं कंपेयर करो, आपको अगर क्वालिटी लगे तो हमारे साथ ज्वाइन करो, कंटिन्यू करो। यही हमारी आपकी शुभकामनाएं हैं और आपको हर एग्जाम में हेल्प हमारे द्वारा मिलेगी, हमारी क्लास से मिलेगी। Thank you.